दोस्तों नमस्कार। इन दिनों Serbia के शहर Belgrade में वर्ल्ड चैंपियनशिप चल रही है Wrestling की, जिसमें विनेश फोगट मेडल जीत चुकी हैं। निशा जो है अड़सठ किलोग्राम में उन्होंने सबका दिल जीत लिया और अगर देखा जाए तो उन्होंने लिथुआनिया की खिलाड़ी रेसलर को हराया ग्यारह शून्य से, यानी टेक्निकल सुपेरिटी से। फिर उसके बाद चेक रिपब्लिक की खिलाड़ी उनके सामने आई जिसे उन्होंने तेरह आठ से धो डाला और उसके बाद बुल्गारिया की रेसलर को भी उन्होंने टेक्निकल सुपेरिटी से हराया, यानी पहले मुकाबले में ग्यारह अंक, दूसरे में तेरह अंक, तीसरे में ग्यारह अंक, बिल्कुल चैंपियन वाली उनकी दहाड़ थी और सेमीफाइनल तक वो पहुंच गई। लेकिन सेमीफाइनल में उनका मुकाबला उस जापान से पड़ गया जो बहुत ही आ, मजबूत माना जाता है जहां तक महिला कुश्ती का सवाल है। लेकिन यहां भी उन्होंने बहादुरी के साथ लड़ते हुए चार पांच के स्कोर से वो पराजित हुई, लेकिन दोनों ही बार उन्होंने काउंटर अटैक से अंक बटोरे हैं, दो दो अंक बटोरे हैं, जो वास्तव में काबिल तारीफ है, जिसकी जितनी प्रशंसा की जाए उतना कम है। अब उनका मुकाबला जो है कनाडा की रेसलर से हुआ कांस्य पदक के मुकाबले के लिए, लिंडा मॉरिस थी उनके सामने। और यहां पर भी आ, वो जो कॉमनवेल्थ गेम्स की वो ब्रॉन्ज सिल्वर कॉमनवेल्थ गेम में जो पिछले दिनों सिल्वर मेडल हासिल किया था कनाडा की इस लिंडा मॉरिस ने, तो इस तरह से जब इनका ये मुकाबला शुरू हुआ तो मुकाबला बहुत ही कांटे का था, बराबरी का था, स्कोर चार चार से बराबरी पर चल रहा था। लेकिन उसके बाद जो है एक फर्स्ट हाफ में ही एक अटैक किया था कनाडा की रेसलर लिंडा ने, जिस पर उनके घुटने में इंजरी हो गई और वो आगे कुश्ती लड़ने की स्थिति में ही नहीं रही। तो इस तरह से उनको रुखसत होना पड़ा बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से इस मुकाबले से। आ, इसके अलावा पुरुषों की फ्री स्टाइल छड़े की कुश्ती की बात करें तो चार रेसलर उतरे और चार रेसलर्स में से तीन रेसलर्स तो आ, आगे क्वालिफाई नहीं कर पाए, ग्रुप राउंड को क्लियर ही नहीं कर पाए। लेकिन Naveen जो है, जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में आ, गोल्ड मेडल हासिल किया था चौहत्तर किलोग्राम वर्ग में, इस बार उन्होंने सत्तर किलोग्राम में शिरकत की है। और उनका जिस तरह से पहला मुकाबला हुआ, हालांकि वो एक मुकाबला हारे हैं, लेकिन गनीमत है कि उनके जो जिससे वो हारे हैं वो पहलवान फाइनल में पहुंच गया और इनसे इन्हें repechage round में लड़ने का अवसर हासिल हुआ। अब इनको कजाकिस्तान के रेसलर से लड़ना है जो कि एशियन चैंपियनशिप के ब्रॉन्ज मेडलिस्ट हैं। और अगर ये और ट्यूनिशिया में एक रैंकिंग टूर्नामेंट हुआ था, वहां भी उसको उनको सिल्वर मेडल हासिल हुआ था। मैं उनके अपोनेंट की बात कर रहा हूं। और उसके बाद यदि ये मुकाबला जीत जाते हैं तो दूसरे राउंड में यानी repechage round नंबर टू में उनका मुकाबला उज्बेकिस्तान के रेसलर से होना है। और उज्बेकिस्तान का रेसलर भी बेजोड़ है, काफी उसके नाम भी उपलब्धियां हैं और आपने शायद नाम भी उनका सुना होगा, इलियास। वही इलियास जो प्रो Wrestling लीग में भाग लिया करते थे, एशियन चैंपियनशिप के गोल्ड मेडलिस्ट हैं दो हज़ार बीस के और दो हज़ार अठारह में यूरोपियन चैंपियनशिप के भी मेडलिस्ट हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आप कहेंगे कि यार एक पहलवान एशियन चैंपियनशिप में, यूरोपियन चैंपियनशिप में भाग कैसे ले सकता है। उज्बेकिस्तान से जब वो भाग लेते हैं तो एशियन चैंपियनशिप में उतरते हैं। इससे पहले वो रशिया से भाग लेते थे तो यूरोपियन चैंपियनशिप में उतरते थे, वहां उन्होंने मेडल जीता था 2018 में। उसी रेसलर से उनका मुकाबला है, बहुत तगड़ा मुकाबला उनका ये होने वाला है। और अगर वो मुकाबला भी वो जीत गए तो फिर किर्गिस्तान के रेसलर से मुकाबला होगा, जो इस बार 2022 की जो एशियन चैंपियनशिप हुई है उसके आ, वो स्वर्ण पदक विजेता हैं। तो Naveen के लिए हम दुआ करेंगे कि Naveen जो है इस बार कुछ शानदार प्रदर्शन करे, वैसा प्रदर्शन करे जो उन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में करके सबका दिल जीत लिया था। तो Naveen के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। लेकिन नेहा निशा को भी निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि निशा ने एक ऐसी संभावनाएं दिखाई हैं भविष्य के लिए। ये वही वजन है जिसमें दिव्या काकरान अपनी मौजूदगी का एहसास कराती रही हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स में उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो इस तरह से अड़सठ किलोग्राम वजन भारत का मजबूत बनता जा रहा है, ये खुशी की बात है। चलिए उम्मीद कीजिए भारत को एक मेडल Naveen के तौर पर जरूर मिले। repechage round के मुकाबले कुछ देर में शुरू होने वाले हैं। नमस्कार।